सो हेलो गाइस, मेरा नाम अदनान है और ये आपका प्यारा channel PhantomTechMakers. सो मैं आपकी CPlusPlus की एक वीडियो लेके आ गया हूँ। सो अब हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं डायरेक्टली बिना कोई टाइम गवाए। अब यहाँ पे आता है हमारा डायरेक्ट एक सी का प्रोग्राम। सी का प्रोग्राम में अब जैसे आपने CPlusPlus का एक्चुअली सी के प्रोग्राम में आप एक चीज़ करते हैं, आप यहाँ पे लिखते हैं hash include S T D I O dot H, जिन्होंने सी पढ़ी होगी उनके लिए। तो ये बेसिकली है कि ये एक डायरेक्टिव होता है, एक तरीके का डायरेक्टिव, एक लाइब्रेरी होती है इनपुट आउटपुट स्ट्रीम है। ये आईओ स्ट्रीम जो है इसका मतलब है इनपुट आउटपुट लेने के लिए जब भी आपको कोई चीज़ करना है तो आपको ये इंक्लूड करना नेसेसरी है। इसके अंदर कोई इफ एंड बट नहीं है। सो देन उसके बाद हम देखते हैं कि यार ये यहाँ पे using name space, name space S T D क्यों यूज़ होता है। अब using name space S T D जो ये है ये यूज़ इसलिए होता है ताकि आप यहाँ पे ये स्टैंडर्ड चीज़ को यूज़ कर सकें। जैसे आपको कभी कभार कोड को अपने छोटा करना है, मैं इसको छोटा करने के लिए कहता हूँ, फिलहाल इसके जो फंक्शन है वो नीचे लिखे हुए हैं सारे। सो ये हमें यूज़ होता है, जैसे आप यहाँ काउट लिखा, काउट अगर आप चाहें तो इस स्टेटमेंट को जस्ट इंक्लूड आईओ स्ट्रीम लिख के भी आप एग्जीक्यूट कर सकते हैं, बट उसके लिए आपको एस टी डी जो है ना काउट के साथ एंडल के साथ लगाना नेसेसरी हो जाएगा। सो यार प्रोग्राम को हमें क्यों बड़ा करना है, हम using name space S T D include कर देते हैं। इससे क्या होता है, डायरेक्ट अपने आप सभी चीज़ों में फिर इंप्लाई हो जाता है, पूरे तरह अप्लाई हो जाता है वो। देन अब हम आगे कोड में देखते हैं। अब इंट मेन क्या है, आपका जो भी एग्जीक्यूशन होगा आपके प्रोग्राम का, सी का जो भी प्रोग्राम आप लिखोगे, CPlusPlus का लिखोगे, ये मेन फंक्शन से ही एग्जीक्यूट करेगा। इससे पहले कुछ भी लिख दो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। एग्जीक्यूशन स्टार्ट यहीं से होगा, मेन से, मेन से ही एग्जीक्यूशन आपका सारा स्टार्ट होगा, ठीक है। और यहाँ पे अब हम देखते हैं एक और चीज़ कि यार बाकी जो अंदर लिखा है उसका मतलब क्या है। क्या मतलब यार ये जो अंदर लिखा है काउट, इसका मतलब है, काउट का मतलब होता है कैरेक्टर आउट। कैरेक्टर आउट का मतलब होता है जैसे कि आपको कोई भी कैरेक्टर को शो कराना है, तो मैं सिंपल लेमैन भाषा में बात करूंगा, कोई भी आपको चीज़ शो करानी है, Hello World मुझे शो कराना है अपनी स्क्रीन पे, आउटपुट स्क्रीन पे, Hello World लिख दिया डबल कोट्स के अंदर और ऐसे एरो करके लिख दिया, ठीक है। और देन फिर एंडल इसलिए लगाया हमने यहाँ पे, ये जो एंडल स्टेटमेंट है दो एरो के साथ में, एंडल स्टेटमेंट जो है हमें बता रही है कि भाई नेक्स्ट लाइन में जो भी प्रिंट, जो भी कुछ प्रिंट होगा अब वो नेक्स्ट लाइन में होगा, कर्सर अपने आप जो है अपने आप मूव होकर नेक्स्ट लाइन में आ जाएगा। और यहाँ पे एक बात ध्यान रखिएगा, यहाँ पे इंडेंटेशन पाइथन की तरह नहीं होती। अगर कोई पाइथन से पढ़ के आया तो फिलहाल यहाँ पे कोई इंडेंटेशन नहीं होती। यहाँ पे जो भी इन कर्ली ब्रेसेस के बीच में होता है, जैसे आप फॉर लूप के अंदर देखेंगे कर्ली ब्रेसेस होते हैं, तो कर्ली ब्रेसेस जब होते हैं तो इसके अंदर जो भी कुछ इसके यहाँ पे वो अपने आप एग्जीक्यूट हो जाता है। और यहाँ पे क्या यार पता कैसे लगेगा स्टेटमेंट एंड हो रही है, वहाँ पे कोलोन से हम काम कर रहे थे और पाइथन के अंदर सी, सी के अंदर भी यहाँ पे स्टेटमेंट को एंड करने के लिए, एक पर्टिकुलर स्टेटमेंट को एंड करने के लिए हम यहाँ पे ये यूज़ करते हैं सेमीकोलन। इससे हमें पता लगता है हाँ भाई स्टेटमेंट एंड हो गई। उसके बाद आप कुछ भी लिख दो, आप पूरा CPlusPlus का प्रोग्राम एक लाइन में लिख सकते हैं, सी का और CPlusPlus दोनों का। क्या मतलब यार मैं इंट मेन लिखूँ या राउंड ब्रैकेट्स लिखूँ, उसके बाद में कर्ली ब्रेस लगा के ये काउट का पूरा यहाँ पे लिया उठा के चल जाएगा, बिल्कुल चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी, कोई एरर नहीं आएगा। वहीं यहाँ पे सेम रिटर्न को आप यहाँ लगा सकते हो, इस रिटर्न को हम यहाँ लगा सकते हैं, इसमें भी कोई एरर नहीं आएगा, ठीक है। और फिर कर्ली ब्रेस को यहाँ पे लगा दीजिए कहीं पे भी आप अपने हिसाब से, एक लाइन में पूरा एग्जीक्यूट कर सकते हैं। ये बेसिक प्रोग्राम है CPlusPlus का।
प्रिंट कराने के लिए Hello World, ठीक है। देन अब हम आगे देखते हैं, कुछ पढ़ाकुओं के लिए है खैर ये बेसिकली फिलहाल इसके अंदर है क्या पता है आपको, जस्ट मैंने आपको बता रखा है क्या हो रखा है। हैश इंक्लूड आई स्ट्रीम क्या है, डायरेक्टिव है जो है बताता है कंपाइलर को कि भाई यहाँ पे इनपुट आउटपुट हमें लेना है, इनपुट आउटपुट स्ट्रीम लाइब्रेरी को यूज़ करना है हमें input output cout and cin करने के लिए। काउट मतलब होता है डिस्प्ले कराना, सिंपल कैरेक्टर आउट यानी डिस्प्ले कराना कैरेक्टर को, और सीन का मतलब होता है भाई कोई इनपुट लेना, कैरेक्टर को इनपुट लो, कुछ भी लो, ठीक है। देन फिर यहाँ पे कैरेक्टर को इनपुट ले, नंबर नहीं, नंबर इनपुट होता है, कैरेक्टर भी इनपुट होता है, बट मैंने आपको बता दिया कि इनपुट लेने के लिए सी इन और आउटपुट दिखाने के लिए सी आउट। देन अब आगे चलते हैं, थोड़ा सा फास्ट स्पीड में मूव ऑन करते हैं हम। इंट मेन, इंट मेन के अंदर क्या होगा भाई, मेन फंक्शन, मेन फंक्शन है प्रोग्राम का, ठीक है भाई, बहुत ज़्यादा मेन है, सारा कुछ यहीं से शुरू होगा। Where execution starts for all C plus plus program, her C plus plus का प्रोग्राम इंट मेन से ही स्टार्ट होगा, ठीक है। देन उसके बाद फिर यहाँ पे आता है हमारा सी ओ टी काउट। मैंने आपको बता ही रखा है कोई भी डिस्प्ले कराने के लिए होता है, डिस्प्ले आउटपुट कराने के लिए यूज़ होता है। और सीन का तो भी मैंने यहाँ पे डिस्कस नहीं करा तो मैं उसको बताऊंगा। मैंने सीन से बेसिकली हम इनपुट लेते हैं, ठीक है। देन इसके बाद अब हम क्या करते हैं यहाँ पे, अब देखते हैं यार ये रिटर्न ज़ीरो। अब ये जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मैं आपको दोबारा यहीं पे लेके जाता हूँ इस विंडो पे, और मैं आपको समझाता हूँ रिटर्न ज़ीरो का इतना इसका सिग्निफिकेंस क्या है मेनली। भाई रिटर्न ज़ीरो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर तुम्हें बताना है अपने ऑपरेटिंग सिस्टम को, ओएस को, भाई प्रोग्राम कंप्लीटली सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो चुका है, तो कैसे बताओगे कि जो जीरो वैल्यू है ये जाएगी ओएस के पास में, ये बताएगी भाई प्रोग्राम सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो गया। अब कंपाइलर है, अगर उसने माइनस वन भेज दिया, ओ गॉड, यानी माइनस वन भेज दिया, माइनस वन का मतलब है आपके प्रोग्राम के अंदर कोई फेलियर आया है, ओएस को पता लग जाएगा भाई हाँ इस प्रोग्राम में एग्जीक्यूट करते वक्त कोई फेलियर आ गया या कंप्लीटली एग्जीक्यूट नहीं हुआ है। ये इसका सिग्निफिकेंस है मेनली बेसिकली। तभी मैंने कहा कि ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है रिटर्न जीरो, ये पता होना चाहिए। बहुत लोगों को एक्चुअली ये चीज़ पता ही नहीं होती कि इसकी चीज़ क्या है। डायरेक्ट कोड देख लेते हैं और प्रोसीड कर लेते हैं। This statement ends the main function and return an integer to the operating system OS को indicate that the program completed successfully. ठीक है गाइस, सो अभी के लिए तो बस इतना ही। मैं आपको ये बस प्रोग्राम रन करके दिखाता हूँ। मैं अपना कोड ब्लॉक्स खोल देता हूँ। आप वी एस कोड और कुछ टर्बो सी प्लस प्लस भी होता है, आप उसमें ट्राई कर सकते हैं बेसिकली उनको, बट कोड ब्लॉक्स जो है सबसे बेहतरीन होता है बिगिनर्स के लिए, नूब लेवल्स के लिए। सो जस्ट अ सेक गाइस, अभी मैं खोलता हूँ उसे। सो गाइस अब हम अपने कोड ब्लॉक्स पे आ चुके हैं। आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं जाके, बहुत बेसिक सा डाउनलोड है, इसमें कुछ ज़्यादा दिक्कत नहीं है। सो अब मैं आपको बताता हूँ कि कैसे हमें सी या सी प्लस प्लस की फाइल बनानी है। बेसिकली ये सी या सी प्लस प्लस के लिए वर्क करता है, ठीक है। अब क्रिएट अ न्यू प्रोजेक्ट में हम आए, यहाँ पे मैंने क्लिक किया क्रिएट अ न्यू प्रोजेक्ट। यहाँ पे फाइल्स के ऑप्शन में हम आए, फाइल्स के ऑप्शन में जब आए तो हम यहाँ पे देखेंगे सी प्लस सी और सी प्लस प्लस की सोर्स फाइल आपको दिखाई हुई यहाँ पे दिखाई देगी। यहाँ पे आपने इसको टच किया, गो किया, देन उसके बाद नेक्स्ट किया। अब यहाँ पे जब वो होता है कि भाई आप दोनों ही थोड़ा बना सकते हो, आप या तो सी बनाओगे सी प्लस प्लस बनाओगे, तो उसको सिलेक्ट करने के लिए यहाँ पे मैं चुनता हूँ सी प्लस प्लस। फिर हम यहाँ नेक्स्ट करते हैं। फिर यहाँ अब मैं इसका फर्स्ट प्रोग्राम से नाम लिख देता हूँ, फर्स्ट प्रोग्राम, ठीक है। अब यहाँ पे जो तीन डॉट्स बने आ रहे हैं, हम इसमें जाएंगे यहाँ से, फिर यहाँ डेस्कटॉप के ऊपर मैं आके अपना सेव कर लेता हूँ इसको, ठीक है। डेस्कटॉप के ऊपर मैंने सेव कर लिया, फिनिश कर लिया, ठीक है। आपको डॉट सी पी पी इसकी एक्सटेंशन होती है, आपको यूज़ करने की जरूरत नहीं। अब मैं आपको डायरेक्ट प्रोग्राम लिख के दिखाता हूँ। सबसे पहले हम लिखेंगे hash include iostream, iostream.
और याद रखिएगा इसमें पाइथन की तरह इंटरप्रेटर नहीं होता, इसमें कंपाइलर होता है, सी प्लस प्लस में कंपाइलर होता है जो पूरे कोड को एक साथ कंपाइल करके बताता है। इंटरप्रेटर में क्या होता है, वो आपको line by line line by line बताता रहता है। आप देखते हैं using name space S T D, ठीक है, using name space S T D, sorry guys, ये हो गया। कंट्रोल एस करके सेव कर देंगे। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक ऑप्शन होता है बिल्ड एंड रन का, ठीक है। अभी यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एरर भी शो कर दिया इसने। ये देखिए यहाँ पे मैंने क्या लिखा, आई ओ स्ट्रीम लिखा, एस टी, ये देखिए स्ट्रीम आ गया, टैब दबा दिया, स्ट्रीम हो गया, ठीक है। देन उसके बाद यहाँ पे ये रन कर गया। अब यहाँ पे देखेंगे आप तो यहाँ पे आपको एक चीज़ दिखेगी कि बिल्ड एंड रन करने के लिए एफ नाइन है शॉर्टकट की, ठीक है, अब हम वो देख लेंगे। इंट मेन, सबसे पहले मेन फंक्शन सब बहुत मेन है और ये सब कुछ शुरू होता है। यहाँ पे करा curly braces, curly braces basically आपको बता रहे हैं कि इसके अंदर जो भी चीज़ होगी वो एग्जीक्यूट होगी, इसके बाहर कोई चीज़ एग्जीक्यूट नहीं होगी। मेन फंक्शन इसलिए यहीं पे होगा, ठीक है। अब यहाँ पे डायरेक्टली मैं प्रिंट करके आपको दिखाता हूँ। काउट, काउट करा कैरेक्टर आउट, ऐसे दो एरोज बनाए, देन उसके बाद डबल कोट्स, इसके अंदर मैंने लिखा Hello World, Hello World हो गया। अब कंट्रोल एस कर दिया। देन उसके बाद मैंने यहाँ पे एंडल लगा देता हूँ मैं फिलहाल। अभी मैं एंडल एंडल नहीं लगाता तब आपको शो करता हूँ। देन उसके बाद रिटर्न जीरो, रिटर्न जीरो लिखना नेसेसरी है। देखो लिखोगे तो सही रहेगा और नहीं लिखोगे तो उसके बावजूद भी प्रोग्राम एग्जीक्यूट कर जाएगा। ऐसा नहीं कि प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन में कोई प्रॉब्लम आएगी, एरर शो करेगा, ऐसा नहीं होगा। अब क्या था शॉर्टकट की एफ नाइन था, एफ नाइन दबाया, बूम, ये हमारा लिखा आ गया Hello World. आप देख सकते हैं ऐसा लिखा हुआ आ गया, ये आपका खुल गया। देन जैसे से गाइस वो थोड़ा सा इशू हो गया था। अब देन यहाँ पे मैं जैसे बात कर रहा था, अब यहाँ पे मैं एंडल आपको लगा के दिखाता हूँ और फिर एंडल नहीं लगाता हूँ, फिर एक दूसरी स्टेटमेंट सेम लिखता हूँ, Hello World subscribe लिख देता हूँ, सब्सक्राइब टू माय चैनल ऐसे करके लिख दिया, सेमीकोलन लगा दिया, काउट हो गया सब्सक्राइब टू माय चैनल, ठीक है, एफ नाइन दबाया। अब क्या आता है, ओके, लेकिन यार प्रॉब्लम आ गई क्या यार, Hello World तो हमारा ठीक आ गया, बट उसके बाद में ही सब्सक्राइब टू माय चैनल आ गया यार, ये बहुत बुरा लगा, ऐसे नहीं होना चाहिए था। तो इसको क्या करें हम यहाँ पे बेसिकली आके हमने एंडल लगा दिया, and L done, F nine दोबारा दबाया, कंट्रोल एस करने के बाद ये देखिए अलग अलग आ गया Hello World और subscribe to my channel guys. So guys आज के लिए बस इतना ही, आपसे नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी, मे बी कल तक एक सी प्लस प्लस का नया वीडियो आ चुका होगा, एंड सॉरी देरी के लिए। So guys thank you, bye bye.